दोस्तों, आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं ipl 2021 से रिलेटेड एग्जाम में पूछे जाने वाले सभी क्वेश्चंस के बारे में। दोस्तों, सभी question आपके लिए सेलेक्टेड लिए गए हैं, यानी इन सभी क्वेश्चंस में से आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक या दो question आपको जरूर मिलेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट Topik है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसी कारण से आप विडियो को ध्यान से और अंत तक देखिएगा। मेरा नाम है रौनक मान और आप देख रहे हैं Exam Skill YouTube चैनल। तो दोस्तों, देर न करते हुए विडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहला question है हमारा, ipl 2021 में कितनी टीमों ने हिस्सा लिया है? तो ipl 2021 में भाग लेने वाली टीमें हैं 8। तो इस question का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और अब की बार यानी 2021 में ipl की शुरुआत हुई है 9 अप्रैल से और इनका समापन होगा यानी ipl 2021 का फाइनल मैच खेला जाएगा 30 मई को। और दोस्तों, अब की बार 2021 में ipl भारत में ही होने वाले हैं, जो कि पिछली साल यानी सन 2020 में यूएई में हुए थे। ये बात तो शायद आप सभी जानते ही होंगे। अब देख लेते हैं ipl 2021 में भाग लेने वाली सभी टीमों के बारे में और उनके कैप्टन के बारे में। तो पहली टीम है हमारी चेन्नई सुपर किंग्स। तो चेन्नई सुपर किंग्स के कैप्टन हैं महेंद्र सिंह धोनी। फिर है Royal Challengers Bengaluru. Royal Challengers Bengaluru team के कैप्टन हैं विराट कोहली। फिर है दिल्ली कैपिटल्स। तो दिल्ली कैपिटल्स टीम के कप्तान हैं श्रेयस अय्यर। इसके बाद है सनराइजर्स हैदराबाद। तो सनराइजर्स हैदराबाद टीम के कप्तान हैं डेविड वार्नर। इसके बाद है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस टीम के कप्तान हैं रोहित शर्मा। फिर है कोलकाता नाइट राइडर्स। तो कोलकाता नाइट राइडर्स टीम के कप्तान हैं इयोन मॉर्गन। इसके बाद सातवीं टीम है आपकी पंजाब किंग्स, जिसका पहले नाम था किंग्स इलेवन पंजाब। तो 2021 में इस टीम का नाम बदला गया है, तो नया नाम बना है पंजाब किंग्स। तो पंजाब किंग्स टीम के कप्तान है केएल राहुल। फिर है राजस्थान रॉयल्स। तो राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान है संजू सैमसन। नेक्स्ट question है हमारा, ipl 2021 का आयोजन किस देश में होगा? तो ipl 2021 का आयोजन तो अपने देश भारत में ही होने वाला है। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है हमारा, ipl 2021 का आयोजन कब से कब तक होगा? तो ipl 2021 का आयोजन होने वाला है 9 अप्रैल से 30 मई के बीच में। तो इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट question है हमारा, 2021 में खेले जाने वाला ipl कौन सा संस्करण है? तो 2021 में जो ipl खेला जाएगा वो संस्करण होगा आपका 14वां संस्करण। तो इस question का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दोस्तों, ipl की शुरुआत हुई थी 2008 में, तो 2008 से प्रत्येक वर्ष ipl खेला जा रहा है। तो 2021 में नंबर आता है 14वें संस्करण का।
नेक्स्ट question है 2021 IPL में कितने मैच खेले जाएंगे? तो जो 2021 का IPL होने वाला है उसमें खेले जाने वाले मैचों की कुल संख्या होगी 60, यानी 60। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है, IPL 2021 का पहला मैच कहां खेला जाएगा? तो IPL 2021 का पहला मैच खेला जाएगा चेन्नई में। तो इस question का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। दोस्तों अगर आपको विडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लग रही है, Helpfull लग रही है, तब आप सभी EXAM SKILL यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए और दोस्तों विडियो को Like करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट question है, IPL 2021 का पहला मैच किस टीम के बीच खेला जाएगा? तो IPL 2021 का पहला मैच तो चेन्नई में खेला जाएगा और ये दो टीम होंगी मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु। तो इस question का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट question है, IPL 2021 की प्रायोजक कंपनी यानी टाइटल स्पॉन्सर्स कौन सी कंपनी बनी है? तो ये कंपनी बनी है वीवो, यानी वीवो स्मार्टफोन कंपनी। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। और 2020 में यानी पिछले साल बनी थी ड्रीम 11 और 2019 में भी दोस्तों वीवो ही थी। 2019 और 2021 इन दोनों सालों में टाइटल स्पॉन्सरशिप राइट्स हासिल की है वीवो कंपनी ने। तो ये question आपका काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट question है, IPL 2021 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो IPL 2021 की जब बोलियां लगाई गई थी खिलाड़ियों की, तो उसमें सबसे महंगे खिलाड़ी बिके हैं क्रिस मॉरिस, यानी इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो ये क्रिस मॉरिस हैं दक्षिण अफ्रीका के। ये question भी आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट question है, IPL 2021 के सभी मैच न्यूट्रल वेन्यू पर खेले जाएंगे। तो इस न्यूट्रल वेन्यू का क्या मतलब है? तो इस न्यूट्रल वेन्यू का मतलब होगा कोई भी टीम अपने घरेलू मैदान पर कोई भी मुकाबला नहीं खेलेगी। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है हमारा, IPL 2021 का फाइनल 30 मई 2021 को किस stadium में खेला जाएगा? तो जो IPL 2021 का फाइनल मैच होगा वो खेला जाएगा narendra modi stadium में, जो कि गुजरात अहमदाबाद में स्थित है। यानी इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। और दोस्तों ये narendra modi stadium है, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा stadium भी है। तो ये question भी आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट question है, IPL 2021 का ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर कौन सा चैनल बना है? यानी जो IPL 2021 का लाइव स्ट्रीमिंग होगी वो किस चैनल पर ऑफिशियल तरीके से होगी? तो वो चैनल होगा आपका स्टार स्पोर्ट्स। यानी इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
नेक्स्ट question है, ipl 2021 का ऑफिशियल पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? तो ipl 2021 में ऑफिशियल पार्टनर बनने वाली कंपनी है ड्रीम इलेवन, अनअकैडमी, क्रेड और सफारी। यानी इस question का ऑप्शन नंबर ई सही होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट question है, ipl 2021 का एम्पायर पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? तो ipl 2021 में एम्पायर पार्टनरशिप हासिल की है पेटीएम ने। तो इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट question है, ipl 2021 का official strategic time out partner कौन सी कंपनी बनी है? तो जो स्ट्रेटेजिक टाइम आउट होता है उसका पार्टनरशिप हासिल की है सीएट टायर्स ने। तो इस question का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट question है, ipl टीम किंग्स 11 पंजाब का नया नाम क्या होगा? तो जो ipl की टीम थी किंग्स 11 पंजाब, तो इसका नया नाम बदलकर रखा गया है पंजाब किंग्स। यानी इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है हमारा, ipl का पहला संस्करण किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो जो ipl की शुरुआत हुई थी वो किस वर्ष हुई थी? तो ये शुरुआत हुई थी 2008 में। तो इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट question है, ipl 2021 की विजयी टीम कौन सी थी? दोस्तों ipl की शुरुआत 2008 में हुई थी और 2008 में ही फाइनल मैच जीता था राजस्थान रॉयल्स ने। तो इस question का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। और दोस्तों उप विजेता टीम रही थी चेन्नई सुपर किंग्स। ये question भी आपको अच्छे से ध्यान रख लेना है। विजेता टीम रही थी राजस्थान रॉयल्स और उप विजेता टीम रही थी Chennai Super Kings. Next question है, भारत में ipl कौन सी संस्था आयोजित करती है? तो भारत में जो ipl मैच होते हैं उनको आयोजन करता है बीसीसीआई। तो बीसीसीआई की फुल फॉर्म होती है board of control for cricket in India. ये फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। एक बार और रिपीट कर देता हूं, board of control for cricket in India. Next question है, बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? तो बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में। इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो बीसीसीआई के वर्तमान में अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है, बीसीसीआई के सचिव कौन है? तो बीसीसीआई के सचिव हैं वर्तमान में Jay Shah. Option number C सही होगा।
नेक्स्ट question है, बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो बीसीसीआई का मुख्यालय है मुंबई में स्थित। तो इस question का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट question है, किस IPL टीम ने सर्वाधिक बार जीत हासिल की है? तो सर्वाधिक बार IPL मैच जीतने वाली टीम है मुंबई इंडियंस। तो इस question का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट question है, IPL में 300 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो जो IPL में सबसे पहले 300 छक्के लगाए हैं वो लगाए हैं क्रिस गेल ने। तो इस question का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों अगर आप IPL की सभी टीमों यानी आठ टीमों के मालिकों के बारे में जानना चाहते हैं, यानी किस टीम के मालिक कौन है, तो उस विडियो का लिंक दिया गया है विडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप उस विडियो को अभी देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस विडियो को अभी देख सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आज की विडियो। आपको विडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक भी EXAM SKILL यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। और दोस्तों विडियो को Like करना मत भूलिएगा। तो ठीक है, मिलते हैं जल्दी एक नई विडियो के साथ। तब तक आप स्क्रीन पर शो हो रही वीडियोस को देखिए। Thanks for watching Exam Skill.